अलो दोस्तों, वेल्कम तो ट्यू आईएस, दोस्तों मेरा मैं प्रविश्च वर्सी है और आज की वीडियो में हम कटिन्यू करेंगे गवर्मेंट ऑफ इंडिया एक नाइक्स को मैं पार्ट्स में पढ़ा रहूं, यह काफी इंपोर्टेंट है, इनके प्रोविजन्स आपक इसमें क्या था, जो सीट्स थी ना, उसको प्रोविश्च में नाट, पॉपिलेशन वागरा के बेसमें नहीं, जो गवर्मेंट के साफ से जो इंपोर्टेंट होता था उनको दी जाती थी, और जो प्रॉपरली जो टैक्सेबल इंकम और पेड लैन रेवन्यू देते थे थ लेकिन आप इसको प्रोविशन लेट प्रोविंशिल बजट से, मतलब पहले बजट एक ही होता- लेकिन आप उसको सैंट्रल लेवल पर अलग बढरेएंगा प्रोविश्यल लेजिस्लेट्र और उसका अपना बज़ट बनाती थी, और जो बजट था ना झेट टू टैप प प्रोविजन की बात करें तो जो गवर्णर जेनल की एक्जिकुटी ती इंडियन मेंबर्स को एक्ट किया गया था और इसके साथ साथ जो लौ मिनिश्टर की बात की एचे न तो इंडियन हाई कोट के जर्ज रह चुका हो जो प्लस टैन इयर्स का जिसे एक्पियेंस हो उसे क्या बनाया जाएगा लौ मिनिश्टर बनाया जाए गया अपॉइंट किया जाएगा है ना काउंसिल में ऐसा पहा कई इसके साथ साथ ट इक इंप़्टन आविजन यह था कि यहां पर क्या होगा इस्टेबलिस्मेंट ओजह का आएगा सभी स्रेंशन का प्रश्ट टाइम इंडिया है ना देखर बहुत इंपोर्टेट चीज़ है यह सबनेन पाप्पघ्ट सर्वैंशन outra आईनिजन इंडि जो आप यह से बिटे से मेन्यू के तरफ से दिया जाएगा और इसके साथ क्या किया गया एक हाई कमिशनर ओफिस जो है लंडन में सैट अप किया गया था है ना जो और जो सेकर्ट्री ओफिस्टेट के कुछ सब्जेक्ट से जो कुछ पाबस्ति वो काम किसे दे दिया गया थ और टांसर कर दिया गया था हाई कमिशनर ओफिसर है ना उसे ओफिस में तो इस तरह से चीज़ें वर्क कर दी इसके अलावा भी बहुत सी चीज़ें हुई इसको सबसे बैटर है आप लिख लिख क्याद करेगा तो भी याद हो पाएगा ये तो अब 13 नंबर का एक्ट है उसमें एक्ट में 30 नंबर का प्रविजन है इंडियन काउंसिल को जो था ना मिनिमम एट और मैक्सिमम 12 नंबर रहेंगे ना नंबर ओफ इंडियन मतलब जो म इसको बढ़ा दिया गया था है अब इसके बाद अगर हम देखें तो फ्रैंशाइजी रिस्टिक्टिड थी क्योंकि आप देखते हैं काफी चीजें थी जैसे क्वालिफिकेशन के लिए आपको आपके पास टेक्स आपको टेक्स देना पड़ता था टेक्स थी फिर प्रॉ थेंक्यू सो मच अगर वीडियो अच्छी लगी हो दो लाइक कीजें शेर कीजें चैनल में को फ्रैक कीजें